जोहार झारखंड, मैं निधि ifish academy में आप सभी का स्वागत करती हूँ। अभी का जो सेशन है सात बजे का, उसमें हम लोग हिंदी का MCQ करते हैं, झारखंड का MCQ हिन्दी में करते हैं और आठ बजे जो सेशन होता है उसमें हम लोग Jharkhand MCQ English में करते हैं। इसके अलावा जो नौ बजे का सेशन होता है उसमें हम लोग झारखंड या फिर नागपुरी करते हैं। तो अभी हम लोग झारखंड का MCQ हिन्दी में करेंगे। तो आज का टॉपिक है झारखंड के वाद्य यंत्र। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन है, झारखंड में मुख्यतः कितने प्रकार के वाद्य यंत्र पाए जाते हैं? झारखंड में मुख्यतः कितने प्रकार के वाद्य यंत्र पाए जाते हैं? तो इसका आंसर है थ्री, तीन तरह के वाद्य यंत्र झारखंड में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आते हैं, नीम में कौन झारखंड में पाए जाने वाले वाद्य यंत्र के प्रकार हैं? इनमें से कौन सा है जो वाद्य यंत्र के प्रकार हैं? तो अभी जस्ट बताया कि वाद्य यंत्र झारखंड में तीन तरह के पाए जाते हैं। वो तीन कौन कौन से हैं? तंतु वाद्य यंत्र, सुशिर वाद्य यंत्र, तार वाद्य यंत्र। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, ऐसे वाद्य जिनमें रेशम की डोरी या तो बंधे होते हैं तथा उनमें कंपन के माध्यम से ध्वनि उत्पन्न की जाती है, क्या कहलाती है? ऐसा वाद्य यंत्र जिसमें रेशम की डोरी बंधा होता है या फिर उसमें कंपन के माध्यम से ध्वनि उत्पन्न किया जाता है तो उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे तंतु वाद्य यंत्र। Option number B. Question number four आते हैं, एक तार से बना हुआ तंतु वाद्य यंत्र कौन सा है? जो एक तार से बनाया जाता है तंतु वाद्य यंत्र उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं एक तारा। Option number C. Question number five आते हैं, केंद्रीय में कितने तारों का प्रयोग किया जाता है? केंद्रीय में कितने तारों का प्रयोग किया जाता है? तो केंद्रीय में तीन तार होते हैं, तीन। क्वेश्चन नंबर सिक्स आते हैं, नीम में से किसे झारखंड का वायलिन कहा जाता है? झारखंड का वायलिन किसे कहते हैं? तो झारखंड का वायलिन हो गया केंद्रीय, ठीक है, केंद्रीय, जिसमें कितना तार यूज होता है? तीन तार यूज होता है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, नीम में से कौन सा संथालों का प्रमुख तंतु वाद्य यंत्र है? कौन सा वाद्य यंत्र है जो संथालों का प्रमुख तंतु वाद्य यंत्र है? तो एक केंद्रीय है और एक है, सॉरी, एक केंद्रीय है और एक है भुआंग, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा D, option number D, B और सी दोनों। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर एट, निम्न में से किसका निर्माण खोखले बांस की छड़ी व सूखे लौकी का खोल बांधा जाता है तथा निचला हिस्सा कछुए की खाल का बना होता है? कौन सा वाद्य यंत्र है जिसमें बांस की छड़ी होती है, सूखे लौकी लौकी का खोल होता है और साथ ही साथ कछुए का खाल होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, केंद्रीय। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन आते हैं। नीम में से किसका प्रयोग संथाल जनजाति द्वारा गीत के साथ संगत के रूप में किया जाता है? संथाल जनजाति किस चीज़ का यूज करते हैं गीत के साथ संगत के रूप में? तो जो ऑप्शन है उसमें से आंसर हो जाएगा बनम, बनम का उपयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आते हैं। किसके निर्माण में सूखी लौकी तथा खोखली लाठी का प्रयोग किया जाता है? किस चीज़ का निर्माण किया जाता है जिसमें सूखी लौकी और खोखली लाठी का प्रयोग होता है? तो है टोहि, टोहिला। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी टोहिला। नेक्स्ट आते हैं question number eleven. Question number eleven, फूंककर बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र क्या कहलाता है? फूक कर जिसको बजाते हैं उस वाद्य यंत्र को क्या कहते हैं? तो जिसे फूक के बजाया जाता है उसे कहते हैं सुशीर, option number A. Question number twelve आते हैं। झारखंड का सबसे लोकप्रिय सुशीर यंत्र कौन सा है? सबसे लोकप्रिय सुशीर यंत्र कौन सा है जिसे फूक के बजा रहे हैं उनमें सबसे पसंदीदा झारखंड में कौन है? बांसुरी है, option number B. Question number thirteen आते हैं। डोगी नामक बांस में से कौन सी सुशीर वाद्य यंत्र बनाया जाता है? एक बांस है जिसका नाम है डोगी, उससे कौन सा सुशीर वाद्य यंत्र बनाया जाता है? तो उससे बनाया जाता है बांसुरी, option number D. Question number fourteen आते हैं। किस वाद्य यंत्र को सनाई भी कहा जाता है? कौन सा वाद्य यंत्र है जिसे सनाई भी कहते हैं? तो सनाई कहा जाता है सहनाई को, option number A. Question number fifteen आते हैं। नीम में से किसका निर्माण बैल या भैंस के सींग से किया जाता है? तो बैल या भैंस का सींग से किया जा रहा है, ठीक है, तो सींग वाला से किया जा रहा है उसको कहेंगे सिंगा, ऑप्शन नंबर ए। क्या कहेंगे? सिंगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। नीम में से किसका प्रयोग छौ नृत्य के समय तथा पशुओं के शिकार के वक्त किया जाता है? ये हो गया आंसर सिंगा। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन।
नीम में से किसका प्रयोग ढोल, बांसुरी, शहनाई आदि के साथ सहायक वाद्य के रूप में किया जाता है? देखिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और जब ज़्यादा लोग MCQ में आएंगे तो ज़्यादा मज़ा आएगा। तो ये आंसर हो गया मदन भेरी का। मदन भेरी का प्रयोग किया जाता है बांसुरी, शहनाई आदि के सहायक के वाद्य यंत्र के रूप में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 आते हैं। झारखंड का प्राचीनतम तथा प्रमुख ताल वाद्य यंत्र कौन सा है? जो प्राचीनतम है एवं प्रमुख ताल वाद्य यंत्र है वह है मांदर, है ना, मांदर। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 19। नीम में से किसे तुमदक भी कहा जाता है? तुमदक किसको कहते हैं? तुमदक कहते हैं मांदर को। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 20। नीम में से किसका निर्माण मिट्टी या लकड़ी के खोल, गोलाकार खोल के सिरे सी, खुले सिरों के दोनों ओर बकरी का चमड़ा मढ़कर किया जाता है? मतलब कि लकड़ी या मिट्टी का जो सिरा है, जो गोलाकार है, उसके जो दोनों तरफ में जो सिरा लगाया जाएगा वो किस चीज़ का लगाया जाएगा? बकरी का चमड़ा। तो बकरी का चमड़ा का प्रयोग होता है मांदर बनाने के लिए, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 21। नीम में से किसका निर्माण कटहल, आम और तथा गम्हार की लकड़ी के खोल के से किया जाता है? कटहल, आम और गम्हार की लकड़ी का प्रयोग किसमें करते हैं? ढोल बनाने में करते हैं, option number B. Question number 22 आते हैं। नीम में से किस ताल वाद्य यंत्र का प्रयोग आदिवासी तथा सदान दोनों समुदाय द्वारा किया जाता है? तो झारखंड में आदिवासी हो या सदान हो, दोनों किस का प्रयोग करते हैं? नगाड़ा का, option number A. Question number 13 आते हैं। कहाँ नगाड़ा को टमाक के नाम से जाना जाता है? इसकी कौन सा जगह है जहाँ पे नगाड़ा को क्या कहा जा रहा है? टामाक कहा जा रहा है, टमाक। तो नगाड़ा को टमा टमाक कहाँ कहा जाता है? ये कहा जाता है संथाल परगना में, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 24। किस वाद्य यंत्र का निर्माण कटहल की गुंबदकार खोल के सिरे पर भैंस या बकरी का चमड़ा मढ़कर किया जाता है? इसमें क्या है, कटहल कटहल का जो गुंबद गुंबदकार खोल है उसके सिरे पर क्या लगाया जा रहा है? भैंस या बकरी का चमड़ा लगाया जा रहा है। कौन से वाद्य यंत्र में? तो यह है नगाड़ा, option number D. Question number 15 आते हैं। किस वाद्य यंत्र का निर्माण गम्हार की लकड़ी की सिरों को बकरी की खाल से मढ़कर किया जाता है?
कौन सा वाद्य यंत्र है जहाँ पे हम लोग गम्हार की लकड़ी के सिरों में क्या लगा रहे हैं? बकरी का खाल लगा रहे हैं। तो ये हो गया ढाक, ठीक है, ढाक। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। किस वाद्य यंत्र को छौ नृत्य के दौरान युद्ध और सैनिक प्रमाण जैसे कि दृश्यों का साकार करने हेतु किया जाता है? जब छौ नृत्य होता है उसमें किस चीज़ का यूज होता है? धामसा का या कुड़ कुड़ धातु का, ठीक है, धाम किसका? धामसा या कुड़ धातु का, ठीक है। तो आज का सेशन ये ओवर होता है। नेक्स्ट सेशन में हम लोग पढ़ेंगे झारखंड के चित्रकला और शिल्पकला, ठीक है। तो आप लोग चित्रकला और शिल्पकला पढ़ के आइएगा, जिससे क्वेश्चन आंसर देंगे तो आपको आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इंग्लिश में MCQ करना चाहते हैं तो आठ बजे आइएगा। चलिए।